बजट में लग सकती है किसानों की लॉटरी, मोदी 3.0 में मिले बड़े संकेत। पीएम किसान सम्मान निधि की 18वीं किस्त में बड़ी रकम लाएगी किसानों के चेहरे पर खुशी। 6000 नहीं, अब पीएम किसान की राशि होगी 8000 रुपए। मोदी सरकार 3.0 की प्राथमिकता में किसान है, इस बात को पुख्ता के साथ कहा जा सकता है, क्योंकि सरकार बनते ही पीएम मोदी ने सबसे पहली फाइल जो साइन की थी वो थी पीएम किसान सम्मान निधि की, और 18 जून 2024 को पीएम ने 17वीं किस्त को जारी कर दिया था। अब नई सरकार अपना पहला बजट पेश करने की तैयारी कर रही है। केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण 23 जुलाई को नई सरकार का पहला पूर्ण बजट संसद में रखेंगी। इस बजट में केंद्र सरकार किसानों को तोहफा दे सकती है। रिपोर्ट्स के मुताबिक पीएम किसान सम्मान निधि की राशि में सरकार इजाफा कर सकती है। तो चलिए आपको बताता हूं पूरी बात। पीएम मोदी ने नई सरकार बनने के बाद पहले किसानों के हक में फैसला किया। पीएम ने किसान निधि की फाइल पर साइन किए। पीएम ने अपने संसदीय क्षेत्र वाराणसी में आयोजित एक कार्यक्रम में पीएम किसान सम्मान निधि की किस्त को जारी किया। बता दूं कि इस किस्त के जरिए करीब 9.3 करोड़ किसानों को 20,000 करोड़ रुपए की राशि जारी की गई थी। दूसरे टर्म में जब मोदी सरकार बनी तो किसानों की आर्थिक स्थिति को सुधारने के लिए मोदी सरकार ने पीएम किसान सम्मान निधि योजना की शुरुआत की थी। इस योजना के तहत किसानों को सालाना 6000 रुपए वित्तीय सहायता प्रदान की जाती है। ये राशि एक साथ नहीं बल्कि दो दो हजार रुपए की तीन समान किस्तों में किसानों के बैंक खातों में भेजी जाती है। इस योजना के तहत अब तक लगभग 11 करोड़ किसानों के बैंक खातों में 3 लाख करोड़ से ज्यादा की राशि को ट्रांसफर किया जा चुका है। रिपोर्ट्स के मुताबिक पीएम किसान सम्मान निधि की राशि में सरकार इजाफा कर सकती है, क्योंकि बजट से पूर्व चर्चा के दौरान कृषि इंडस्ट्री के एक्सपर्ट ने वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण से मुलाकात की थी। बैठक में उन्होंने किसानों की समस्याओं से जुड़े मुद्दों पर वित्त मंत्री के साथ चर्चा भी की है। इस दौरान उन्होंने बजट 2024 में पीएम किसान सम्मान निधि योजना के तहत किसानों को मिलने वाली सालाना रकम को 6000 से बढ़ाकर 8000 करने की सिफारिश की है। इसलिए उम्मीद लगाई जा रही है कि इस बजट में किसान सम्मान निधि में बढ़ोतरी की जा सकती है। फिलहाल आपको क्या लगता है, क्या मोदी सरकार किसानों के हित में फैसला करते हुए रकम को 6000 से बढ़ाकर 8000 कर देंगे या नहीं? कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा और पेज को फॉलो करना, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। धन्यवाद।